Hello friends, welcome back to my channel. So today we will learn about the family Brassicaceae. So friends, हमने ऑलरेडी प्रीवियस वीडियोस में Papaveraceae एंड Ranunculaceae दोनों ही फैमिलीज़ के बारे में पूरी तरह पढ़ लिया है। एंड सेम टाइप जैसे हमने वो दोनों फैमिलीज़ पढ़ी थी वैसे ही हम ये third family that is Brassicaceae भी पढ़ेंगे। एंड फ्रेंड्स, ये वाली जो फैमिली है Brassicaceae बहुत इंपॉर्टेंट है और इसके अंदर जितने भी मेंबर्स आते हैं वो यूजुअली डेली लाइफ में, जैसे कि कैबेज इसका एग्जाम्पल है, जो कैबेज है वो कैबेज, कॉलीफ्लावर, ये सब किससे बिलोंग करते हैं, Brassicaceae फैमिली से ही बिलोंग करते हैं। तो डेली लाइफ में इसकी इंपॉर्टेंस दूसरी फैमिली से ज़्यादा है। ओके, एंड इस फैमिली को क्रूसीफेरे भी कहते हैं। दोनों ही वर्ड्स इसके लिए, बट ज़्यादा मोस्ट फेमस जो वर्ड है वो Brassicaceae है। Now one more thing friends कि जो छोटी छोटी जो टर्म्स है जो हम हर फैमिली में रिपीट होंगी, हर फैमिली में हमें पढ़ना है, तो फ्रेंड्स वो सारी ही टर्म्स मैंने वर्ड टू वर्ड आपको प्रीवियस वीडियोस में समझा दी है। जब हमने Papaveraceae एंड Ranunculaceae पढ़े थे तो दोनों ही वीडियोस में मैंने आपको बहुत ही अच्छे से हर एक टर्म का मीनिंग बताया था। सो फ्रेंड्स, यहाँ पर इस वीडियो में भी मैं आपको बताऊंगी, बट थोड़ा सा मैं डायरेक्ट वे में उसको कंटिन्यू करूंगी। सो प्लीज़ आप प्रीवियस वीडियोस ज़रूर देखना। Okay, so first we talk about the systematic position. तो Brassicaceae जो फैमिली है उसकी उसकी पोजीशन कहाँ पर है, तो Bentham and Hooker system of classification, ये तीनों ही classification ऑलरेडी फ्रेंड्स अपन पढ़ पढ़ लिए हैं। आप में से जिन्होंने नहीं पढ़े तो आप मेरे चैनल्स पे तीनों ही वीडियोज आपको मिल जाएंगी। इनके अलावा Takhtajan system of classification भी हमने पढ़ा है। Okay, so Bentham and Hooker जो थे उन्होंने dicotyledons class, then sub class Polypetalae and friends series में डिवाइड किया था Bentham एंड Hooker ने। तो series Thalamiflorae and order is Parietales में उनको प्लेस uh, दिया था किसको, Brassicaceae को। Engler and Prantl classified Brassicaceae under under class Dicotyledonae, then sub class Archichlamydeae and order Rhoeadales. Okay, then Hutchinson system of classification के अकॉर्डिंग फ्रेंड्स Brassicaceae जो है वो डाइकोटिलिडॉन्स क्लास, हर्बेसी सब क्लास और ब्रेसिकेल्स ऑर्डर्स के अंडर आती है। Now we talk about the distribution. अब जो डिस्ट्रीब्यूशन है it means Brassicaceae जो फैमिली वो कहाँ कहाँ पाई जाती है, तो टोटल वर्ल्ड की बात करें तो 375 genera, it means genus, genus singular word है एंड जेनेरा प्लूरल वर्ड है। ओके, तो टोटल 375 जेनेरा और 3200 स्पीशीज लगभग प्रेजेंट है Brassicaceae फैमिली के अंडर। इतनी स्पीशीज और जेनेरा आते हैं और ये मोस्टली नॉर्थ टेम्परेट जोन में ही पाए जाते हैं। ओके, एंड इंडिया में फ्रेंड्स 51 जेनेरा एंड 138 स्पीशीज प्रेजेंट है और मोस्टली ये भी टेम्परेट और एल्पाइन हिमालय। सो एल्पाइन आपको पता ही है जो कॉनिफर्स ट्रीज होते हैं, जो हिमालय जो कोल्ड रीजन है वहां पर मोस्टली ये पाए जाते हैं। ओके, ये जितने भी इसके फ्रेंड्स मेंबर्स हैं वो। देन एग्जाम्पल की अब हम बात करते हैं तो सबसे फेमस एग्जाम्पल्स लिए हैं फ्रेंड्स वो है ब्रेसिका कंपेस्ट्रिस। तो फ्रेंड्स हम जो भी खाना खाते हैं, कोई भी सब्जी हम वेजिटेबल बनाते हैं तो बिना इसके हमारे खाना नहीं बनता है। इट मीन्स ये बहुत इंपॉर्टेंट कॉडिमेंट है। कॉडिमेंट मीन्स स्पाइसेस जो होते हैं एक तरह से मसालों में बहुत इंपॉर्टेंट, दैट इज मस्टर्ड, जिसको हम सरसों कहते हैं। ओके फ्रेंड्स, तो ये सरसों जो है जिसे आप नॉर्मली राई भी बोलते होंगे, राई जीरा जो हम यूज करते हैं, तो राई जो है वो किससे बिलोंग करती है? Brassicaceae फैमिली से ही बिलोंग करती है। ओके, देन रेफिनस सटाइवस, ये होती है रेडिश, दैट इज मूली, जो रेडिश है वो भी इसी से बिलोंग करती है। आर वाइडली कल्टिवेटेड स्पीशीज, ये बहुत ज़्यादा कल्टिवेटेड स्पीशीज है uh, जो हमारे इंडिया में मोस्टली होती है। Okay, then next is its vegetative characters. तो फ्रेंड्स Brassicaceae फैमिली के हैबिटेट फर्स्ट हैबिट हम देखते हैं तो मोस्टली ये कैसे होते हैं? हर्बेशियस होते हैं, इट मीन्स हर्ब्स वाले होते हैं, और रेयरली अंडर श्रब्स होते हैं। इट मीन्स श्रब्स भी हो सकते हैं, हर्ब्स, श्रब्स, ट्रीज, तो मोस्टली हर्ब्स होते हैं और कुछ अंडर श्रब्स होते हैं, इट मीन्स श्रब से थोड़े छोटे, हर्ब से थोड़े बड़े। ओके, अब ये जितने भी हर्ब्स होते हैं वो कैसे होते हैं? एनुअल होते हैं, वन ईयर प्लांट होता है, जैसे कि एग्जांपल है Brassica campestris, then Coronopus. Okay, फिर बाइनियल्स भी होते हैं, it means two year age वाले भी प्लांट्स होते हैं, जिसका एग्जाम्पल है रेफिनस सटाइवस, अभी हमने देखा, जिसका मतलब क्या था friends? Raphanus radish. Okay, then Brassica rapa, और uh, ये दोनों एग्जाम्पल्स है बाइनियल्स के। और है पेरिनियल्स, तो पेरिनियल्स का एग्जाम्पल है friends Caryanthus. Okay, perennials means three to four years age जो होती है जिन प्लांट्स की उनको, जैसे कि एग्जाम्पल है Caryanthus. Okay, then the plants contain a watery juice with pungent smell. तो फ्रेंड्स ये आप याद रखना कि इन जो प्लांट्स होते हैं, इट मीन्स Brassicaceae फैमिली से जितने भी प्लांट्स बिलोंग करते हैं उनके अंदर नेक्टर प्रेजेंट होता है। ओके, मोस्टली हम आगे पढ़ेंगे, it means watery juice present होता है, जिसकी वजह से इतने ये जितने भी प्लांट्स हैं उनकी थोड़ी पंजेंट स्मेल होती है। इट मीन्स थोड़ी ऑब्वियसली आपने पंजेंट वर्ड सुना होगा तो थोड़ी अलग स्मेल आती है इन प्लांट्स से। Okay, now next is root. तो रूट इनकी कैसी होती है? टैप रूट ही होती है, obviously tap root, adventitious roots मैंने लास्ट वीडियोस में भी फ्रेंड्स आपको सब में बताया है। जो टैप रूट होती है इट मीन्स जो एक लंबी रूट होगी और जिसके अंदर से इस टाइप से प्राइमरी, सेकेंडरी और इस टाइप से रूट्स डिवाइड होती है। ओके, इट मीन्स जो रेडिकल से निकल रही है। ओके, आपको फ्रेंड्स ये सब आपने लोअर स्टैंडर्ड में पढ़ रखा है, टैप रूट क्या होता है, एडवेंटिशियस, ट्यूबरस रूट्स क्या होते हैं। ओके, तो जो टैप रूट होती है स्टार्टिंग में, बट बाद में मोस्टली टैप रूट ही होती है, बट कुछ ऐसी होती है, इट मीन्स कुछ स्पीशीज ऐसी होती है जिनके अंदर ये जो टैप रूट है वो किसमें बदल जाती है, फ्लैशी सब्सटेंस। इट मीन्स जो रूट है वही किसमें चेंज हो गई है, फ्रूट में चेंज हो गई है। तो फ्रेंड्स इसका बेस्ट एग्जाम्पल क्या है, रेडिश, कैरेट, ये सब किसमें आते हैं, रूट्स ही तो हैं। हम अलग अलग प्लांट के अलग अलग पार्ट्स खाते हैं, लाइक लीव्स भी खाते हैं, तो लीव्स हम किसमें खाते हैं, लाइक फ्रेंड्स स्पिनच जो होती है, पालक है, ये सब लीव्स होती हैं। रूट्स की बात करें तो जो रेडिश है, देन टर्निप है, देन फ्रेंड्स जो गाजर होते हैं, कैरेट्स हैं, ये सब रूट्स होते हैं जिनको हम ईट करते हैं, जो क्या होते हैं, एडिबल होते हैं। तो सेम वैसे कुछ ऐसे प्लांट्स होते हैं लाइक रेडिश है, टर्निप फ्रेंड्स आपको पता है ऑब्वियसली जो शलजम होता है, ओके, ये सब कैसे होते हैं, रूट्स ही होते हैं। तो इन प्लांट्स में क्या होता है, इन स्पीशीज में जो टैप रूट जो होती है वही एक फ्लैशी सब्सटेंस एक एज अ फ्रूट बाद में डेवलप हो जाती है, ओके, जिसे हम खाते हैं। Then the next is stem. तो स्टेम भी इनकी हर्बेशियस होती है, ब्रांच्ड ही होती है, सॉलिड हैरी एंड इरेक्ट होती है। नॉर्मली इरेक्ट होती है, इरेक्ट मीन सीधी uh, ऊपर ग्रो करते हैं और हैरी होते हैं, इसमें से फाइबर्स टाइप ज़्यादा निकलते हैं। ओके, हम देखते हैं रूट्स और ये सब में भी uh, कैसे uh, जो फ्रेंड्स फाइबर्स बहुत सारे निकलते हैं। ओके, सो इस टाइप की इनकी स्टेम होती है। जो लीव्स होती है वो एक्सटिप्यूलेट होती है, इट मीन्स इनमें स्टिप्यूल्स प्रेजेंट होते हैं। I am sorry, stipules present नहीं होते। ओके फ्रेंड्स, स्टिप्यूलेट लीव्स या एक्सटिप्यूलेट लीव्स, तो ये एक्सटिप्यूलेट होते हैं, इट मीन्स इनमें स्टिप्यूल्स प्रेजेंट नहीं है। फ्रेंड्स मैं प्रीवियस वीडियोस में इन सारी टर्म्स का बहुत अच्छे से आपको मीनिंग बता चुकी हूँ। एंड सिंपल लीव्स होती है, entire pinnate, it means friends ये पिनेट कंपाउंड लीव्स होती है। तो फ्रेंड्स आपने इसके बारे में पढ़ा होगा, जो रैकीज होती हैं वो प्रेजेंट uh, होती है पिनेट लीव्स पे। इट मीन्स इनमें जो रैकीज होते हैं वो कैसे इलोंगेटेड होते हैं एंड फ्रेंड्स टू रोज बनाते हैं लिफलेट्स की। इट मीन्स आपको पता ही है फ्रेंड्स, प्लीज़ आप रैकीज और ये जो सिंग जो सिंपल टर्म्स है जो फ्रेंड्स आपने इलेवन ट्वेल्थ में पढ़ रखी है ऑलरेडी, तो ये आपको इसमें पता होनी चाहिए। ओके, क्योंकि फ्रेंड्स जो रैकीज हैं इसमें वो कैसे होते हैं, इलोंगेटेड होते हैं और कैसे होते हैं, जो लिफलेट्स होती है वो सिंपल और डिवाइडेड फॉर्म में होती है रोज बनाकर, तो उन्हें हम क्या कहते हैं, पिनेट लीव्स कहते हैं। देन पिनेटिफाइड एंड पिनेटिसेक्ट दोनों टाइप्स हम कह सकते हैं। Okay, same thing is that. Then friends जो लीव्स होती है वो रेडिकल जो होती है वो रोजेट फॉर्म करती है और कॉलाइन जो होती है वो कैसी होती है, ऑल्टरनेट या ऑपोजिट लीव्स होती है। इट मीन्स आपको पता है ये कॉलाइन लीव्स कैसी होती है, इस टाइप की जो लीव्स होती है आमने सामने एक दूसरे के ऑपोजिट, उसको हम क्या कहते हैं, ऑपोजिट लीव्स, या फिर ऑल्टरनेट भी हो सकती है। इट मीन्स अल्टरनेट लीव्स होंगी इस टाइप से। Okay, you know about it. Now next is floral characters. तो फ्लावर की अगर हम बात करें तो सबसे इंपॉर्टेंट पहली जो चीज़ आती है वो आता है फ्रेंड्स इनफ्लोरेसेंस। ओके, तो इनफ्लोरेसेंस कैसा होता है, सिंपल होता है इन Brassicaceae फैमिली के जितने भी मेंबर्स हैं उनका, and occasionally branched indeterminate raceme और कॉरिम्ब इबेरिस। तो रेसिमोस और साइमोस टू टाइप के इनफ्लोरेसेंस होते हैं, तो इनमें कैसा होता है, racemose type of inflorescence present होता है। Okay, so you know about the racemose. Racemose क्या होता है फ्रेंड्स, इट मीन्स जो मेन एक्सिस है स्टार्टिंग की वो टर्मिनल बर्ड पजेस करेगी और जो इनडेफिनेटली बढ़ती जाएगी, कितनी भी बढ़ सकती है जो टर्मिनल बर्ड होगी। ओके, और उसके लेटरल साइड्स पे या ऑक्सिलरी साइड्स पे क्या होंगे, फ्लावर्स ग्रो करेंगे। या फिर एक इबेरिस, एक इबेरिस ऐसा फ्रेंड्स मेंबर है किसकी, Brassicaceae फैमिली के, जिसमें कॉरिम्ब प्रेजेंट होते हैं। तो कॉरिम्ब मीन्स एक तरह से जो इनफ्लोरेसेंस की जो इस, इनकी जो स्टॉक होती है वो कैसी होती है, वेल डेवलप्ड होती है, और जो फ्लावर्स ग्रो करते हैं वो अलग अलग डिफरेंट लेवल्स पर ग्रो करते हैं। ओके, जो जो इनकी पेडुंकल होती है उसके डिफरेंट डिफरेंट लेवल्स पे इसके फ्लावर्स ग्रो करते हैं। So that is called corymb. Okay friends, ये सारी जितनी भी टर्म्स है ये आपकी लोअर स्टैंडर्ड की टर्म्स है, लाइक रेसिम, कॉरिम्ब, कॉलाइन लीव्स और ये जितने भी हम टर्म्स पढ़ रहे हैं, तो फ्रेंड्स प्लीज़ आपको ये सारी टर्म्स पता होनी चाहिए। ओके, लाइक कॉरिम्ब मीन्स क्या होता है आपको पता होगा, लाइक ये मेन एक्सिस है तो इसकी तो इतनी ही है, देन इतनी बड़ी, देन इतनी बड़ी। सो इस टाइप के मेन एक्सिस पे अलग अलग लेवल्स पे अलग अलग लेंथ के क्या होते हैं, आ, इनके जो आ, जो लीव्स हैं, इट मीन्स जो फ्लावर्स है वो अलग अलग लेंथ पर क्या हो रहे हैं, ग्रो कर रहे हैं। ओके, तो कॉरिम, बट ये किस में होता है, ओनली इबेरिस में ही प्रेजेंट होता है, बाकी मोस्टली सब कैसे होते हैं, रेसिमोस टाइप ऑफ इन्फ्लोरेसेंस इनमें होता है। देन फ्लावर्स जो होते हैं वो कंप्लीट होते हैं। So obviously friends complete flower means क्या होता है, जिसमें uh, जो stamen, corolla, it means hermaphrodite flower होगा जिसमें सब प्रेजेंट है, gynoecium, androecium, corolla, calyx, everything. Okay, then hermaphrodite means bisexual flower जिसमें मेल और फीमेल दोनों पार्ट्स प्रेजेंट है। मोस्टली एक्टिनोमॉर्फिक होते हैं। तो एक्टिनोमॉर्फिक फ्रेंड्स क्या होता है, रेडियल सिमेट्री। ओके फ्रेंड्स, तो मोस्टली सब में रेडियल सिमेट्री ही होते हैं, बट इबेरिस जैसे कि फ्रेंड्स ये जो प्लांट है, इट मीन्स ये जो मेंबर है इबेरिस फैमिली, सॉरी Brassicaceae फैमिली का जो ये इबेरिस जो मेंबर है, इसमें मोस्टली आपको uh, जो एक्सेप्शंस दिखेंगे, लाइक सब में क्या है एक्टिनोमॉर्फिक ही होते हैं, रेडियल सिमेट्री ही होती है, बट इबेरिस में जाइगोमॉर्फिक फ्लावर्स होते हैं, इट मीन्स बायलेटरल सिमेट्री होती है। देन टेट्रामेरस होते हैं, सो टेट्रामेरस, ट्राईमेरस ये भी आपको फ्रेंड्स पता होने चाहिए। इट मीन्स क्या होते हैं, फोर, हर एक होल्ड में फोर पार्ट्स प्रेजेंट होंगे। एंड हाइपोगाइनस होते हैं। तो फ्रेंड्स हाइपोगाइनस, पेरीगाइनस, एपीगाइनस अलग अलग फ्लावर्स होते हैं। तो हाइपोगाइनस मीन्स जहां फ्रेंड्स हाइपोगाइनस आ जाए उसका एक आपको क्लियर हो जाना चाहिए, it means hypogynous flower, it means जो ओवरी जो होगी वो सुपीरियर होगी। ओके, तो इट मीन्स ओवरी सुपीरियर है और जितने भी जो मेल पार्ट है स्टेमिन है वो सब ओवरी के नीचे से अराइज हो रहे हैं। ओके, जैसे कि फ्रेंड्स पेरीगाइनस है तो पेरीगाइनस में क्या होगा, दिस इज ओवरी और उसी के पास में से अराइज होंगे, उसके साइड में से। और एपीगाइनस में ओवरी सबसे नीचे होगी, इंफीरियर होगी और उसके ऊपर से जो स्टेमिन और वो अराइज होंगे। मेनली यही तीन डिफरेंस है। Okay, hypogynous, perigynous and epigynous में। तो इसमें मोस्टली फ्लावर्स कैसे होते हैं, हाइपोगाइनस होते हैं। Now we talk about the calyx. तो कैलिक्स कैसे होते हैं, four, four free caducous and imbricate sepals. तो कैलिक्स जो होती है, कैलिक्स क्या है friends, it is the group of sepals. तो इनमें फोर सेपल्स प्रेजेंट होते हैं, फ्री होते हैं, फ्यूज्ड नहीं होते हैं एंड कैड्यूकस होते हैं। सो कैड्यूकस, डिसीडियस, परसिस्टेंट या अलग अलग फ्रेंड्स ड्यूरेशन होता है कैलिक्स का। कैलिक्स की एक तरह से आप लाइफ कह सकते हो। तो कैड्यूकस मीन्स क्या होता है, जो सेपल्स होंगे इनमें वो जल्दी से दे फॉल ऑफ अर्ली, वो जल्दी ही क्या हो जाएंगे, गिर जाएंगे। एंड इम्ब्रिकेट सेपल्स होते हैं, it means imbricate sepals means क्या फ्रेंड्स, ये एस्टिवेशन बता रहे हैं।
ऐसे एस्टिवेशन में इट मीन्स क्या होगा, जो पेटल्स हैं उनकी पेटल सॉरी जो सेपल्स है, पेटल सेपल्स दोनों का ही एस्टिवेशन हो सकता है। यू नो दैट एस्टिवेशन क्या होता है, एक तरह का अरेंजमेंट होता है सेपल्स का या पेटल्स का। ओके, फ्लावर बर्ड के चारों तरफ, तो उसे ही हम एस्टिवेशन कहते हैं। तो फ्रेंड्स इनमें एस्टिवेशन कैसा होता है, इम्ब्रिकेट होता है। इम्ब्रिकेट मीन्स जो सेपल्स होंगे वो कैसे एक दूसरे को इरेगुलरली ओवरलैप कर रहे हैं। The two outer lateral sepals are often large and saccate at the base and the inner two are usually narrower. तो अब जो two outer it means lateral position, position पे जो दो सेपल्स होते हैं वो कैसे होते हैं, लार्ज होते हैं और सेकेट होते हैं बेस पर, इट मीन्स बेस से, अ, अराइज हो रहे हैं, बेस से ग्रो कर रहे हैं। एंड जो इनर जो टू, अ, सेपल्स होते हैं वो कैसे होते हैं फ्रेंड्स, नैरोअर होते हैं, थोड़े से, अ, थोड़े से छोटे होते हैं। ओके, और जो लेटरल पोजीशन पे जो दो सेपल्स है, आउटर सेपल्स है, वो लार्ज होते हैं। Then we talk about the corolla. तो कोरोला में भी फोर पेटल्स प्रेजेंट होते हैं, डिस्टिंक्ट होते हैं, इट मीन्स एक तरह से ये भी फ्री है। और कैसे होते हैं, क्रूसीफॉर्म होते हैं, इट मीन्स क्रॉस शेप्ड होते हैं। लाइक फ्रेंड्स क्रूसीफॉर्म, अ, जो कोरोला होगा उसका मतलब क्या होता है, लाइक दिस, ये वन टू थ्री, ये फोर पेटल्स है, तो ये इस टाइप से क्रॉस शेप्ड में। ओके, सो इसको हम क्रूसीला, अ, क्रूसीफॉर्म कोरोला कहते हैं। देन इम्ब्रिकेट, अ, जो एस्टिवेशन ही होता है पेटल्स में भी, each petal is differentiated into a narrow claw and upper broad limb. तो ये हम देख सकते हैं फ्रेंड्स, जो इनर साइड होता है इसको हम क्लॉ कहते हैं और बाहर का जो ब्रॉड, अ, लिम्ब कहलाता है। ओके, जो बाहर वाला जो पार्ट है पेटल का उसे हम क्या कहते हैं, broad limb. Now next is androecium, that is the male, uh, reproductive part of the flower. So usually इनमें सिक्स स्टेमन्स प्रेजेंट होते हैं which are tetradynamous. So friends tetradynamous का मीन्स क्या होगा कि सिक्स स्टेमन्स में से जो टू आउटर स्टेमन्स है वो कैसे होंगे, छोटे होंगे, और जो फोर, uh, इनर स्टेमन्स है वो कैसे होंगे, लंबे होंगे, लॉन्ग होंगे। ओके, नाउ फ्रेंड्स ये एग्जाम्पल इसका क्या है, ये, uh, जो टेट्रा, अ, हम बात कर रहे हैं किसकी, टेट्राडायनेमस, अ, एंड्रोशियम की, तो ये मोस्टली इसका एग्जाम्पल क्या है, मस्टर्ड ही है। Brassicaceae फैमिली में स्पेशली मस्टर्ड में इस टाइप का एंड्रोशियम ही होता है। Now some species like Nasturtium, Nasturtium जो के कुछ स्पीशीज हैं इस जीनस के, दे हैव फोर स्टेमन्स, इनमें कितने होते हैं, फोर स्टेमन्स ही प्रेजेंट होते हैं। And in Cornus didym, uh, sorry, didymus they are only two lateral stamens. और जो, uh, Cornus didymus जो मेंबर है, प्लांट है, उसके अंदर ओनली टू लेटरल पोजीशन पे स्टेमन्स प्रेजेंट होते हैं। Now the filaments of two inner pairs of stamens are connate. The anthers are usually dithecous, in, uh, introrse, basifixed and opening length wise. अब इसके फिलामेंट्स, नाउ फ्रेंड्स अगर हम मेल पार्ट के एंड्रोशियम की बात करते हैं तो क्या क्या इसमें इंक्लूड होता है। स्टेमिन की बात करते हैं तो स्टेमिन में तीन चीजें होती है, एक एंथर होता है फ्रेंड्स, देन एक फिलामेंट होता है, और एंथर और फिलामेंट को कनेक्ट करने वाला कनेक्टिव होता है। बट मेन जो पार्ट है वो क्या होते हैं, फिलामेंट और एंथर।
सो फ्रेंड्स इनमें जो फिलामेंट्स होते हैं वो कैसे होते हैं? कॉनेट होते हैं। इट मीन्स इनके जो इनर पेयर्स हैं, जो स्टेमन्स के, स्टेमन का जो पार्ट्स हैं वो साथ में ग्रो होते हैं। ओके, एक साथ होते हैं। जो एंथर्स होते हैं वो डाइथिकस होते हैं। डाइथिकस भी फ्रेंड्स आपको पता है, डाइथिकस एंथर मीन्स क्या होता है, जिनमें दो थीका, दो सैक लाइक स्ट्रक्चर्स प्रेजेंट होंगे, जिनके अंदर पोलन ग्रेन्स, गैमेट्स प्रेजेंट होते हैं। इंट्रोस, इंट्रोस मीन्स क्या होता है फ्रेंड्स, जो डेहिसेंस होगा इन एंथर्स का वो कहाँ होगा? इनर साइड या फिर, अ, फ्लावर के सेंटर में होगा डेहिसेंस। इट मीन्स ये जो फूटते हैं जब इनमें से पोलन्स बाहर आते हैं तो उसे क्या कहते हैं फ्रेंड्स, हम डेहिसेंस बोलते हैं। तो वो जो डेहिसेंस कहाँ होगा, वो अंदर साइड होगा, दैट इज इंट्रोस। देन बेसिफिक्सिड होते हैं, तो बेसिफिक्सिड भी पता है फ्रेंड्स आपको, अलग अलग टाइप्स के क्या होते हैं, अ, अटैचमेंट होता है फिलामेंट का, adnate, basifixed, dorsifixed, then versatile, ये फोर होते हैं, जिसमें से ये बेसिफिक्सिड होते हैं। इट मीन्स बेस पर, बेसी से, अ, पता हो जाना चाहिए फ्रेंड्स, बेस की लाइक ये टू टाइप्स का जो एंथर है तो उसके बेस से नीचे से फिलामेंट जाता है। Okay, then opening length wise, जो ओपन होते हैं वो लेंथ वाइज ऊपर साइड ही ओपन होते हैं। Then a disc is, uh, is often he two type मैंने दो बार लिख दिया। A disc is often present at the basis of the stamens which has usually four basal nectariferous gland. So friends ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये Brassicaceae में प्रेजेंट होता है, याद रखना। जो सेपल्स होते हैं, सेपल्स के ऑपोजिट एक नेक्टरीफेरस ग्लैंड्स प्रेजेंट होती है। इट मीन्स नेक्टर जहाँ से सिक्रीट होता है, अ, ग्लैंड्स प्रेजेंट होती है, जिन्हें हम क्या कहते हैं, नेक्टरीफेरस ग्लैंड्स। ठीक है, कितनी होती है? फोर बेसल। इट मीन्स जो बेस है, एक डिस्क लाइक स्ट्रक्चर होता है स्टेमन्स के बेस पर जहां पर ग्लैंड्स प्रेजेंट होती है सेपल्स के ऑपोजिट। ओके, किसी भी फ्लावर में the nectar secreted by this glands is powdered, sorry, is poured into the pouches in the inner gibbous sepals. तो जो सेपल्स होते हैं, सेपल्स के इनर साइड में अंदर साइड पाउच लाइक, uh, स्ट्रक्चर होता है और उनमें क्या होता है, जो नेक्टर, जो ग्लैंड्स, uh, जो नेक्टरीफेरस ग्लैंड्स है वो जब uh, नेक्टर सिक्रीट करती हैं तो वो कहाँ आ जाता है, वो पोर होकर के, uh, इकट्ठा हो जाता है सेपल्स पे, गिब्बस सेपल्स। इट मीन्स, uh, जो सेपल्स है, सेपल्स के अंदर पाउच लाइक, uh, स्ट्रक्चर में वो कहाँ हो जाता है, इकट्ठा हो जाता है, कलेक्ट हो जाता है। Okay, now friends next is gynoecium, that is the female reproductive part of the flower. तो ये कैसे होते हैं, बाइकार्पिलरी होता है। तो बाइकार्पिलरी मीन्स जिनमें टू कार्पल्स प्रेजेंट है। ओके, सिंपल। सिनकार्पस होते हैं, सिनकार्पस मीन्स क्या होगा, जिनके अंदर जो कार्पल्स होंगे दोनों कार्पल्स कैसे हैं, फ्यूज्ड होते हैं विद अ सुपीरियर ओवरी। तो फ्रेंड्स मैंने ऊपर ही बताया था हाइपोगाइनस, अ, फ्लावर जो होते हैं उनमें ओवरी कैसी होती है, सुपीरियर होती है विद टू पेराइटल प्लेसेंटे। और इनमें जो प्लेसेंटे होता है, फ-, अ, सिंगुलर प्लेसेंटा और, अ, जो प्लूरल वर्ड है उसको हम प्लेसेंटे ही बोलते हैं। ओके फ्रेंड्स, तो इनमें जो प्लेसेंटा होता है वो कैसे होते हैं, दो होते हैं। फर्स्ट तो फ्रेंड्स टू प्लेसेंटे होते हैं और पेराइटल होते हैं। ओके, अलग अलग टाइप्स होते हैं, एक्साइल, पेराइटल, फ्री सेंट्रल। तो इनमें फ्रेंड्स पेराइटल प्लेसेंटे होता है। ओके, एक बेसल भी होता है ना, अलग अलग टाइप्स के प्लेसेंटेशन के टाइप्स है friends. Now each having one और मैनी ओव्यूल्स, और हर एक प्लेसेंटे में वन टू मैनी बहुत सारे भी ओव्यूल्स प्रेजेंट हो सकते हैं, प्लेसेंटेशन के अंदर ही होते हैं ovules. Okay, then a false septum. तो फ्रेंड्स ट्रू सेप्टम प्रेजेंट नहीं है। सेप्टम मीन्स क्या होता है, जो प्लेसेंटा को डिवाइड कर रही है, जो प्लेसेंटा इट मीन्स जो पेराइटल प्लेसेंटा है फ्लावर्स के अंदर, तो उसके अंदर सॉरी गाइनोशियम के अंदर, ओके, तो इस ओवरी के अंदर जो प्लेसेंटा है उसको ट्रू सेप्टम नहीं है, एक फॉल्स सेप्टम है जिसको हम रेप्लम कहते हैं। ओके, रेप्लम ये वर्ड याद रखना, फॉल्स सेप्टम को क्या कहते हैं, रेप्लम कहते हैं, जो इनको क्या करती है, डिवाइड करती है to the another, divides the ovary cavity into two locules. तो एक प्लेसेंटा से दूसरे प्लेसेंटा तक ये रेप्लम एक्सटेंड करती है, जाती है, और जो क्या करती है, डिवाइड करती है ओवरी को इनटू टू लॉक्यूल्स में। ओके, लाइक फ्रेंड्स लॉक्यूल्स आपको पता है चैम्बर्स, तो हम इसे क्या कह सकते हैं, बाईलॉक्यूलर है। ये भी आप पॉइंट लिख सकते हैं कि ओवरी इनमें इनके अंदर कैसी होती है, बाईलॉक्यूलर होती है। इट मीन्स इनमें टू चैम्बर्स या टू लॉक्यूल्स प्रेजेंट होते हैं ना। और स्टाइल इज सिंपल और absent and the stigma is lobed और डिस्कॉइड। तो जो स्टाइल होती है इनमें वो सिंपल होती है। सो ऑब्वियसली आपको पता है स्टाइल क्या होता है, स्टिग्मा, स्टाइल एंड ओवरी, ये गाइनोशियम के पार्ट हैं। तो स्टाइल सिंपल होगी या फिर एब्सेंट होगी सीधे। जो फ्रेंड्स अब हमने अब इसमें एब्सेंट वर्ड क्यों आया, तो एब्सेंट इसलिए आया क्योंकि इसमें जो ओवरी है वो सुपीरियर है। इट मीन्स जो ओवरी है वो ऊपर रहेगी तो सीधे उसके ऊपर स्टिग्मा भी प्रेजेंट हो सकता है। ओके फ्रेंड्स, तो सिंपल होती है या फिर एब्सेंट भी होती है। और स्टिग्मा जो होते हैं वो लोब्ड होते हैं, लोब्स प्रेजेंट होती है उनके अंदर या डिस्कॉइड होते हैं। Okay, now next is fruit and seed. तो फ्रूट की बात करें तो फ्रूट कैसे होते हैं, इनमें सिलिका होता है। तो फ्रेंड्स ये सिलिका जेल नहीं है, ये फ्रूट्स के जो टाइप होते हैं, classification हम आपने ऑब्वियसली पढ़ा होगा, सिंपल फ्रूट्स, कंपाउंड फ्रूट्स। तो सिंपल फ्रूट्स में ही जो ड्राई फ्रूट्स होते हैं, फ्रूट्स भी फ्रेंड्स टू टाइप्स के होते हैं, ड्राई फ्रूट्स होते हैं और दूसरे कैसे होते हैं, फ्लैशी फ्रूट्स होते हैं। तो हम ड्राई फ्रूट्स की बात कर रहे हैं। ड्राई फ्रूट्स के अंदर अलग अलग टाइप्स होते हैं फ्रेंड्स फ्रूट्स के भी, लेग्यूम है, सिलिक्वा हो गया, देन फॉलिकल फ्रूट्स होते हैं। तो सिलिक्वा क्या होता है, एक तरह से आप समझ लो जिनमें फॉल्स सेप्टम रेप्लम प्रेजेंट होती है जो इनको डिवाइड कर रही है। ओके, इनमें जो डेहिसेंस होगा वो भी किसके थ्रू होगा, जो सेप्टम दो स्ट्रक्चर्स बना रही है, इट मीन सेप्टम जो है फॉल्स सेप्टम, ओके, जो रेप्लम इन दोनों को डिवाइड कर रहे हैं तो वहां से क्या होंगे, फ्रूट्स डेहिस होते हैं और बहुत सारे सीड्स इन फ्रूट्स में प्रेजेंट होते हैं जो क्या होंगे, रेप्लम जो सेप्टा है उससे अटैच्ड होते हैं। ओके, तो एक तरह से आप समझ लो जितने भी हमने कैरेक्टरिस्टिक्स पढ़े गाइनोशियम के, इस टाइप के गाइनोशियम से जो फ्रूट होता है उसे हम क्या कहते हैं, सिलिक्वा बोलते हैं। और स्पेशली सिलिक्वा किस में होता है, ब्रेसिका कंपेस्ट्रिस में। तो ब्रेसिका कंपेस्ट्रिस क्या है, सरसों, ओके, या फिर सिलिक्यूला भी बोल सकते हैं। तो सिलिक्यूला जो फ्रूट्स होते हैं वो किसमें होते हैं? अलाइसम इबेरिस। ओके, इबेरिस मैंने आपको बताया था, इसमें मोस्टली कैसे होंगे, सब में एक्सेप्शंस आपको इबेरिस में दिखेंगे। ओके नाउ फ्रेंड्स इनके जो सीड्स होते हैं वो कैसे होते हैं? स्मॉल होते हैं, नॉन एंडोस्पर्मिक होते हैं। तो आपको पता होगा नॉन एंडोस्पर्मिक या फिर एक्स एल्ब्यूमिनस सीड्स भी बोलते हैं। ऐसे सीड्स जो क्या करते हैं, फूड मटेरियल जो होता है ऑब्वियसली उस प्लांट का फ्रूट का जो फूड मटेरियल होता है वो क्या करते हैं, उनके कॉटिलिडॉन्स के अंदर स्टोर करते हैं। तो उसे हम क्या कहते हैं, नॉन एंडोस्पर्मिक या फिर एक्स एल्ब्यूमिनस सीड्स कहते हैं। तो इनमें इस टाइप का नॉन एंडोस्पर्मिक सीड्स प्रेजेंट होते हैं, होते हैं इनमें, और कर्व्ड एम्ब्रियो होता है, और कॉटिलिडॉन्स क्यों होते हैं, ऑयली होते हैं। तो अभी रीजन बताया क्योंकि फ्रेंड्स उनमें क्या होता है, आ, उनके अंदर फूड मटेरियल स्टोर्ड है, तो ये कैसे होते हैं, ऑयली कॉटिलिडॉन्स इनमें प्रेजेंट होते हैं। Okay, the next is pollination. अब pollination and dispersion. So friends मैंने पहले भी बताया दोनों वर्ड्स अलग है। डिस्पर्सल सीड्स का होता है, सीड्स डायरेक्ट डिस्पर्स होते हैं, और पॉलिनेशन एक्चुअल में गैमेट्स का होता है। तो बोथ इनमें दोनों ही प्रेजेंट है, सेल्फ और इंसेक्ट पॉलिनेटेड। तो फ्रेंड्स इसका रीजन भी बहुत ईजी है, आपको कोई पूछ सकता है कि क्यों सेल्फ और क्यों इंसेक्ट पॉलिनेटेड। तो पहली बात इंसेक्ट पॉलिनेशन का तो ईजी है क्योंकि इनमें नेक्टर्स प्रेजेंट होते हैं। तो नेक्टर्स के लिए जो सॉरी जो इंसेक्ट्स हैं वो क्या कहूँगे, वो नेक्टर की वजह से क्या होगा, अट्रैक्ट होंगे, इसलिए ये इंसेक्ट के थ्रू भी पॉलिनेशन होता है। और सेल्फ पॉलिनेशन का सिंपल वे, जो सिंपल आंसर है वो है इंट्रोस। आपने पढ़ा था इनमें इंट्रोस होता है, dehiscence, it means extrorse introrse दो होते हैं, मैंने बताया था। डेहिसेंस जब अंदर होता है, एंड्रोशियम जो होता है वो इंट्रोस एंड्रोशियम होता है। इट मीन्स जो डेहिसेंस होता है वो किसमें होता है, वो अंदर साइड होता है। जो गैमेट्स होंगे वो अंदर ही गिरेंगे, इट मीन्स सेल्फ पॉलिनेशन के चांसेस हैं। तो इनमें टू दोनों ही टाइप से पॉलिनेशन होता है। और सीड्स जो डिस्पर्स होते हैं वो बर्ड्स के थ्रू भी होते हैं, कभी कभी कैटल्स के थ्रू, काउ बफेलो के थ्रू भी होते हैं, विंड और वाटर के थ्रू भी डिस्पर्सल इनमें होता है। Now next is friends floral formulae. तो फ्लोरल फॉर्मूले जैसे कि हम लास्ट टू वीडियोस में भी पढ़ते आ रहे हैं फ्रेंड्स, जैसे कि मैं आपको साइन बता देती हूँ। ई बी आर मीन्स क्या होता है, ई ब्रैक्टिएट्स, इट मीन्स इनमें ब्रैक्ट्स प्रेजेंट नहीं है, ब्रैक्ट्स प्रेजेंट नहीं है तो ब्रैक्टियोल्स भी प्रेजेंट नहीं होंगे। Okay, this is actinomorphic, bisexual flowers होते हैं। के इज सेपल्स, जो टू प्लस टू है, इट मीन्स दो दो प्रेजेंट होंगे। हमने देखे थे four sepals, four petals, corolla भी फोर है। ओके, देन फ्रेंड्स एंड्रोशियम भी टू प्लस फोर होता है, इट मीन्स दो छोटे होते हैं और फोर बाहर जो सॉरी टू आउटर छोटे होते हैं, स्मॉल होते हैं, शॉर्ट होते हैं स्टेमिन, और जो फोर अंदर वाले जो होते हैं वो कैसे होते हैं, बड़े होते हैं। ये सब फ्रेंड्स हमने ऑलरेडी पढ़ लिया है। फ्रेंड्स फ्लोरल फॉर्मूले और फ्लोरल डायग्राम में बच्चे बहुत डर जाते हैं और मोस्टली स्टूडेंट्स को लगता है कि हार्ड है, बट ये हार्ड नहीं है। आपने अभी तक की एट्थ पॉइंट तक की जितनी भी आपने इंफॉर्मेशन पढ़ी है, जितना भी आपने स्टडी किया, बस उस सबको ही आपको इसमें लिखना है। आपको पता है फ्लावर्स कैसे हैं, हर्मेफ्रोडाइट है, सॉरी एक्टिनोमॉर्फिक है या जाइगोमॉर्फिक है। This is the sign of zygomorphic flowers. Okay, then this is sepals, corolla, androecium कैसे होते हैं, two plus four, gynoecium, gynoecium के फ्रेंड्स नीचे अंडरलाइन है, सो नीचे अंडरलाइन का मीन्स क्या होगा, सुपीरियर ओवरी ऑब्वियसली, और टू है, अ, दो होते हैं इसमें, सॉरी जो ओवरीज होती है वो टू होते हैं क्योंकि दो, अ, प्लेसेंटा है, टू प्रेजेंट होती है। ओके, हमने देखा था एक रेपलम उन दोनों को क्या करिए, डिवाइड करिए, और बाई कार्पिलरी, अ, गाइनोशियम प्रेजेंट होता है तो इसलिए टू लिखा है, और फ्यूज्ड होते हैं जो कार्पल्स होते हैं। ओके, टू क्यों है, क्योंकि बाई कार्पल, दो कार्पल इनमें प्रेजेंट होते हैं। सो, अ, और, अ, फ्रेंड्स बाहर ब्रैकेट का मतलब क्या होता है, फ्यूज्ड, और ब्रैकेट नहीं है उसका मतलब होता है फ्री। ओके, ये सब फ्रेंड्स मैंने लास्ट वीडियोस में आपको बता दिया है। देन इबेरिस, इबेरिस भी ई ब्रैक्टिएटी होता है। और फ्रेंड्स ये जो परसेंटेज वाला जो साइन है इसको जाइगोमॉर्फिक साइन का होता है। This is actinomorphic flower and this is the sign of zygomorphic flower. Bisexual flowers होते हैं, सेम सेपल्स टू प्लस टू होते हैं, कोरोला भी two plus two and androecium भी टू प्लस फोर ही होते हैं, और गाइनोशियम भी सेम, uh, सुपीरियर ओवरी प्रेजेंट होंगी and two bicarpellary gynoecium present होता है। Then friends it is the, uh, diagram, it is the floral diagram. ये फ्लोरल डायग्राम है, एक तरह से डायग्रामेटिक रिप्रेजेंटेशन है किसका, इबेरिस और ब्रेसिका, उन दोनों का ही मैंने लिए दिए। This is the sign of, uh, sorry, this is the diagram of Brassica campestris and Iberis amara. Okay, so ये क्या है अंदर, ये दिस इज द गाइनोशियम, और ये क्या दिख रहे हैं हमें, ये है friends, uh, this is the androecium, this is the part of androecium. Okay, एक तरह से ये एंथर्स का लुक है, आपको फ्रेंड्स पता ही है। हम पूरा क्या देख रहे हैं, फ्लोरल डायग्राम देख रहे हैं। ऊपर से पूरा फ्लावर को अगर हम देखते हैं तो हमें इस टाइप का दिखता है। जो फ्रेंड्स बाहर वाले होते हैं वो क्या होते हैं, ये कैलिक्स होता है, इट मीन्स सेपल्स होते हैं, और जो अंदर जो होते हैं वो क्या होते हैं, that is the, uh, corolla. Okay, that is petals. Same Iberis amara में भी फ्रेंड्स क्या है, ये क्या है, this is the gynoecium, this is the part of, uh, androecium, then petals and then sepals. हमें दिख रहे हैं इम्ब्रिकेट, uh, एस्टिवेशन हमने देखा था, तो फ्रेंड्स हमें इम्ब्रिकेट एस्टिवेशन ही प्रेजेंट है। Okay, so next is economic importance. So friends ये लास्ट टॉपिक रहता है हमारे Brassicaceae फैमिली का। तो फ्रेंड्स जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया था, ये फैमिली बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसमें वेजिटेबल्स, ऑर्नामेंटल, ऑयल्स, मेडिसिन्स बहुत सारी चीज़ें हमको प्रोवाइड करती है ये फैमिली। लाइक पहले हम वेजिटेबल्स की बात करें तो रेफेनस सटाइवस, जिसे हम रेडिश बोलते हैं, तो ये क्या है, एक तरह से फ्लैशी रूट और पॉड है, एज अ वेजिटेबल हम ईट करते हैं, जैसे कि मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बताया था। Okay, then friends Brassica rapa किसको बोलते हैं हम, वो बोलते हैं हम टर्निप, शलजम को। ये भी फ्लैशी रूट्स ही हैं, ये भी रूट ही होती है। देन ब्रेसिका ऑलरेसिया, और फ्रेंड्स इसमें वेराइटी होती है अलग अलग, जिसमें एक है cabbage and the second is cauliflower.
So friends if you want to write then you can write कि जो कैबेज uh, है उस कैबेज की जो वेराइटी है उसको क्या बोलते हैं हम, उसको बोलते हैं हम capitata, it means Brassica oleracea capitata. और जो कॉलीफ्लावर है, कॉलीफ्लावर को क्या बोलते हैं, botrytis, it means Brassica oleracea botrytis. Okay, and two और भी होते हैं फ्रेंड्स, वो मैंने इसमें नहीं लिखे हैं, आप एटसेट्रा कर सकते हैं और अगर लिखना चाहो तो लिख सकते हैं। एक घंट गोभी भी आती है फ्रेंड्स, गोभी होती है एक तरह की अलग अलग, जिसमें जिसे हम नोल खोल कहते हैं इंग्लिश में, और ये मैंने कभी खाई नहीं है एंड मैंने कभी पढ़ा नहीं था तो मैंने इनके नेम्स नहीं लिखे। और ये सारी वेजिटेबल्स तो फ्रेंड्स नोन है जो हम रोज़ डेली लाइफ में यूज़ करते हैं, इसलिए मैंने इनके नेम्स लिखे। जो हमें पता है वो लिखना है। ओके, ऐसा ज़रूरी नहीं है आप सारे ही एग्जाम्पल्स लिखो। तो ब्रेसिका ओलेरेशिया के फ्रेंड्स दो एग्जाम्पल्स और हैं, एक तो नोलखोल, एक घंट गोभी, ये भी एक आती है जो एक फ्लैशी स्टेम है, और एक और होती है फ्रेंड्स ब्रूसल स्प्राउट्स भी होते हैं, ओके, जिसका नाम है Brassica oleracea gemmifera. Okay, if you want to write then you can. Okay friends, then next is Brassica campestris, जैसा कि मैंने बताया मस्टर्ड होता है, मस्टर्ड मीन्स सरसों। देन लीव्स और टेंडर शूट्स होते हैं जिसको अपन अलग करके ईट करते हैं, जिसे हम सरसों कहते हैं, मस्टर्ड कहते हैं। देन ब्रेसिका रुगोसा, ये फ्रेंड्स कैबेज मस्टर्ड है जिसे हम पहाड़ी राई बोलते हैं, पहाड़ी राई बोलते हैं, और ये भी लीफी वेजिटेबल है एक तरह से। Okay, now next is oils. तो ये सब तो हमने देखा कि एज अ वेजिटेबल ये कैसे यूज होती है। Then the next is oils. तो बहुत सारे इसमें Brassicaceae में फ्रेंड्स बहुत सारी सेवरल स्पीशीज है जिनके सीड्स जो होते हैं वो पूरी तरह फैटी ऑयल से भरे हुए होते हैं, फिल्ड होते हैं, क्योंकि हमने अभी पढ़ा था वो एक्स एल्ब्यूमिनस होते हैं। ओके, कॉटिलिडॉन्स में ही उनका फूड मटेरियल फिल्ड होता है and which is used for cooking, pickles में काम आता है, अचार बनाने के लिए, बर्निंग द लैम्प्स, ऑब्वियसली जब ऑयल निकलेगा तो हम जो दिए जलाते हैं फ्रेंड्स तो उसमें ऑयल फिल करना होता है लैम्प्स में, तो लैम्प्स में भी बर्निंग लैम्प बर्न करने के लिए या दिए जलाने के लिए ऑयल यूज़ होता है, एज अ ल्यूब्रिकेंट यूज़ करते हैं हम, एंड देन बॉडी मसाजिंग के लिए जो ऑयल यूज़ करते हैं वो सब ऑयल्स जो होते हैं वो एक्सट्रैक्ट इसी से ही होते हैं। लाइक कॉमन ऑयल यील्डिंग जो स्पीशीज़ हैं वो कुछ मैंने लिख रखी है, that is Brassica campestris mustard, obviously जैसे कि मैंने बताया सरसों का तेल फ्रेंड्स बहुत ही फेमस है जो हम डेली सब्जी बनाने में यूज़ करते ही हैं। देन ब्रेसिका अल्बा जिसको फ्रेंड्स वाइट मस्टर्ड बोलते हैं। अब फ्रेंड्स जो मस्टर्ड है वो एक ही टाइप्स के नहीं आते, अलग अलग जगह पे अलग अलग इसकी एक तरह से ब्रीड्स कह सकते हैं, अलग अलग टाइप्स होते हैं जिसको वाइट मस्टर्ड कहते हैं। ब्रेसिका जुनशिया जिसको इंडियन मस्टर्ड राई बोलते हैं। ओके फ्रेंड्स, वो एक्चुअल में जो राई है वो ये है जंशिया, ओके, या ब्रेसिका कंपेस्ट्रिस भी बोल सकते हैं। ओके, इंडियन मस्टर्ड होती है जंशिया। Then Brassica nigra black mustard होता है। Then Brassica napus rapeseed होता है। देन यूरका सॉरी र्यूका सटाइवा तारामीर। तो फ्रेंड्स ये तारामीर भी सीड्स होते हैं एक तरह से जो अचार बनाने के लिए, पिकल फॉर्मेशन के लिए काम आता है। ओके, देन कॉर्डिमेंट्स। तो कॉर्डिमेंट्स जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया, कॉर्डिमेंट्स मीन्स क्या होते हैं, एक तरह से।
स्पाइसेस, ओके, मसाले। तो जो ब्रेसिका निग्रा है, इट मीन्स ब्लैक मस्टर्ड जो होता है, और ब्रेसिका अल्बा, इट मीन्स क्या होता है, वाइट मस्टर्ड, ये दोनों ही एज अ कॉन्डिमेंट यूज में आते हैं खाना बनाते time. एंड लास्ट फ्रेंड्स, एंजियोस्पर्म पढ़ रहे हैं तो ऑब्वियसली ऑर्नामेंटल फ्लावर्स तो होंगे ही होंगे। तो कुछ ऐसे स्पीशीज हैं, बहुत सारे जेनेरा की जो क्या है एज अ ऑर्नामेंटल फ्लावर बहुत सुंदर होते हैं, इसलिए ग्रो करते हैं, जिसमें से एग्जाम्पल है Matthiola, Iberis, then Alyssum, then Arabis and Caryanthus. ये सारे ऑर्नामेंटल फ्लावर्स है। Okay friends, so here we have finished our topic Brassicaceae, okay, that is Cruciferae. Okay friends, so if you find any doubt related to this topic then you can ask me in the comment box. And friends, I have uploaded my pdf of the notes on the app NOTESGEN, so you can download, uh, you can download from there. Okay, आप वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। And thank you friends, bye. Please do like, share, comment the video and subscribe the channel.